जीवन मंत्रा योगद्यात्म और आयर nectar की वो तरवेनी है जिस से आपका जीवन बनेगा स्वस्त और निरोग। दोस्तों जीवन मंत्रा को आप लोग आज ही सब्सक्राइब कीजिये, लाइक कीजिये और शेयर कीजिये क्योंकि जीवन मंत्रा के जो नुस्खे और तरीके होते हैं वो एक्सपर्ट्स की राय के मताबिक होते हैं इसलिए चैनल को आज और अभी सब्सक्राइब कर लें आप चाहते हैं कि नॉटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले तो बेल आइकन को प्रेस कीजिए नॉटिफिकेशन आप पाईए घर वेठे वो भी फ्री में दोस्तो आप हमारी टेग लाइन देख कर तो समझ गए होंगे कि हम आज मोटापे को दूर करने की बात कर रहे हैं ट्रेड मील पर चलना दोड लगाना आपके बढ़ते बजन को कम करने का सबसे अच्छा जरिया है पर यदि इसका उप्योग करने से आपको कोई परिशानी हो रही है तो इसका उप्योग बंद कर देने में ही आपकी भलाई है क्योंकि ट्रेड मील पर चलने से कभी-कभी थकान के साथ ही कमरदर्द की समस्या भी होने लगती है जिसका उपचार कराने के बाद भी ये ठीक नहीं हो पाती पर आपको इस बात से घवराने की कोई आविशक्ता नहीं है इस समस्या को दूर करने का सबसे अच्छा उपचार है कैस्टर ओयल ये तेल ना केवल आपके दर्द को कम करने में मदद करता है बलकि आपके बढ़ते बजन को कम करने में भी एहम भूमी का निभाता है कैस्टर ओयल बजन घटाने के लिए एक कारगर उपाय है तो जान लेते हैं बजन को कम करने के लिए ये किस प्रकार सहयक होता है यदि आप इसका इस्तिमाल केवल बजन घटाने के लिए करना चाहते हैं या चाहती हैं इसके साथ ही अरंडी का तेल इस्तमाल करेंगे तो ये आपके फैट को कम करने में सहायक सावित होगा अरंडी के तेल का उप्योग करने के कई तरीके हैं इसका उप्योग आप सेवन करने या इसे शरीर में लगा कर दोनों ही तरीकें से कर सकती हैं इसका उप्योग करते समय इस बात का खास ध्यान रखें कि ज्यादा मात्रा में इस तेल का उप्योग करना आपके शरीर के लिए थोड़ा नुकसान पहुचा सकता है इसलिए उसी संतुलित मात्रा में ही आपको प्रियोग करना है तो चलिए जान लेते हैं कि कैसे इसका सेवन करना है यदि आप सुभह का नाश्टा लेने जा रही हैं तो उस दोरान आप दो तीन चम्मच अरंडी का तेल यानि केस्टर ओयल ले सकती हैं ये आपके शरीर को तरो ताजा बनाए रखने के साथ ही भूप को भी कम करता है ये आपकी पाचन क्रिया को बहतर बना कर कबजियत की समस्या को दूर करने में भी मदद करता है इसका उपयोग करने से आप एक सब्ता के अंदर ही इसके सही परिनाम प्राप्त कर सकते हैं केस्टर ओयल का त्वचा अब में उपयोग कैसे करना है जरा देख लीजिए शरीर में जमे फैट्स को कम करने के लिए केस्टर ओयल पढ़ने वाले खिचाव के निशान और लटकती तवचा को रोखने के लिए भी आप इस तेल का उपयोग कर सकती हैं केस्टर ओयल पेट की तवचा में कसाव लाने के साथ गरवावस्ता के दोरान पेट में होने वाले स्ट्रेच मार्क्ष को भी दूर करने के लिए आप इसका इस्तिमाल कर सकते हैं केस्टर ओयल में होने वाले अतिरिक्त फायदे भी दोस्तो हम आज जान लेते हैं केस्टर ओयल का उपयोग शरीर के बजन को घटाने के लावा और भी बहुत सारी बिमारियों के निदान में काम आता है शरीर की सफाई करता है दोस्तों ये गहराई से अरंडी के तेल यानि केस्टर ओयल का सेवन एक सब्ता निरंतर करने से ये पेट की सफाई कर शरीर के अंदर के जो टॉक्सिंस हैं विशाक पदार्थ उनको बाहर निकालने में मदद करता है इसे पेट पूरी तरह साफ हो जाता है और ये हमारी पाचन क्रिया को बेहतर बनाता है दूसरा बिमारियों से ये बचाप करता है केस्टर ओयल का उपयोग करने से हमारी शरीर की रोग प्रतिरोदक्षमता मजबूत होती है जिससे हमें बाहरी संक्रमन से लड़ने में ताकत मिलती है इससे हमारा शरीर कई तरह की बिमारियों से लड़ने में सक्षम हो जाता है ये बाहरी संक्रमन से तोचाइवन शरीर की रक्षा करता है कैस्टर ओयल हमें प्रकरती से मिला एक ऐसा ओशदी अवरदान है जो हमें कई रोगों से छुटकारा दिलाता है पर इसका उप्योब करने से पहले आप एक बार अपने चिकित सक्से परामर्श अवश्य ले लें जिससे आपको किसी भी प्रकार की एलर्जी ना हो जीवन मंत्रा में आज इतना ही फिर मिलेंगे एक नए विशे के साथ तब तक के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और शेयर करें